NaviMumbai Network. संपूर्ण एम एम आर रीजन क्षेत्र में अनाज, सब्जियों और फलों जैसे जीवनावश्यक वस्तुओं की आपूर्ति करने का मध्यवर्ती केंद्र अर्थात ए पी एम सी बाजार। ए पी एम सी NaviMumbai के कोरोना के हॉटस्पॉट क्षेत्र के तौर पे भी जाना जाता है और यही कारण है कि आयुक्त अभिजीत बांगर के आदेशानुसार अब ए पी एम सी के सभी पांच मंडियों में कोरोना प्रतिबंधात्मक उपाय योजना को बेहद सख्ती से लागू किया जा रहा है। इसी के मद्देनजर आयुक्त अभिजीत बांगर ने तुर्भे विभाग के नोडल अधिकारी उपायुक्त राजेश कानड़े और तुर्भे विभाग के सहायक आयुक्त सुबोध थानेकर को ए पी एम सी बाजार में आने वाले लोगों की संख्या को नियंत्रण रखने और अधिकाधिक कोरोना जांच की तरफ विशेष ध्यान देने की तरफ जोर दिया है। आखिर क्या होंगे उपाय योजना? बता दें कि ए पी एम सी मार्केट के माध्यम से मुंबई और आसपास के क्षेत्रों में अत्यावश्यक वस्तुओं का वितरण किया जाता है और ऐसी सूरत में इसे बंद करना मुश्किल है और इसीलिए कोरोना सुरक्षा नियमों का पालन करते हुए थोक बिक्री शुरू रखते हुए खुदरा बिक्री को पूरी तरह से बंद रखा जाए, ऐसी सूचना दी गई है। इतना ही नहीं, सोमवार अर्थात छब्बीस अप्रैल से कोरोना टेस्टिंग रिपोर्ट नेगेटिव दिखाकर ही मार्केट में प्रवेश दिया जाए। मार्केट के समय अनुसार कोविड परीक्षण केंद्र बाजार में रहेंगे संचालित। बता दें कि NaviMumbai महानगर पालिका द्वारा शुरू से ही ए पी एम सी के कांदा बटाटा मार्केट, सब्जी, फल, मसाला और अनाज मंडी में सभी पांच बाजारों में कोविड परीक्षण केंद्र स्थापित किए गए हैं, जहां प्रतिदिन पंद्रह सौ से अधिक कोरोना जांच किए जा रहे हैं। इन सभी पांचों बाजारों के अलग-अलग समय के अनुसार कोरोना जांच सेंटर अलग-अलग समय में सुचारू रूप से जारी रहेंगे। सब्जी मार्केट में कोरोना जांच के लिए सुबह आठ से दोपहर दो बजे तक और रात दस से तीन बजे तक एवं तीन से आठ बजे तक इन तीन शिफ्टों में कोरोना की जांच की जाएगी। फल बाजार में सुबह छह से बारह बजे तक कोरोना जांच की जा सकेगी। वहीं मसाला मार्केट, कांदा बटाटा मार्केट व अनाज बाजार में सुबह सात से दोपहर दो बजे तक कोरोना जांच केंद्र शुरू रहेंगे, जबकि रविवार के दिन कांदा बटाटा मार्केट में सुबह सात से दोपहर दो बजे तक कोरोना जांच जारी रहेगी, यानी हफ्ते के सातों दिन। कोविड नियमों का उल्लंघन करने वालों के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई। बता दें कि बाजार में सुरक्षित दूरी, मास्क का इस्तेमाल न करने वालों को नियमों का उल्लंघन करने पर संबंधित व्यक्ति और दुकानदार के खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई की जा रही है। प्रत्येक बाजार में पांच व्यक्ति की पांच विशेष दक्षता पथक अर्थात कुल पंद्रह विशेष दक्षता पथक ए पी एम सी मार्केट में इन तमाम नियमों को देखने के लिए कार्यरत रहेंगे।
आयुक्त Abhijit Bangar के निर्देशानुसार सुबह छह बजे से उपायुक्त राजेश कानड़े, सहायक आयुक्त सुबोध थानेकर ने पुलिस के साथ A P M C के सब्जी मंडी में छापा मारकर इकसठ लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए बीस हजार छह सौ रुपयों का जुर्माना वसूला। सूचना, कोविड के बढ़ते प्रसार को रोकने के लिए A P M C के सभी पांच बाजारों में भीड़ को नियंत्रित करना आवश्यक है और ऐसे में गाड़ियों की आवकों को भी मर्यादित रखने के लिए नियोजन करने की सूचना व्यापारी और माल बिक्री करने वालों को दी गई है। इतना ही नहीं, A P M C द्वारा कोरोना की नेगेटिव रिपोर्ट के साथ ही बाजार में प्रवेश दिए जाने की हिदायतें A P M C ने देकर इस हॉटस्पॉट में कोरोना की चेन तोड़ने के लिए कारगर भूमिका अख्तियार की है। Bureau report, NaviMumbai network.